क्या हो यदि हम काक्रोच को अंत्रिस से नीचे फेक देतो क्या वह जिंदा रहा पाया गया नहीं चलिए जानते हैं दोस्तों यदि हम स्पेस की बात करें तो यह कारमेल लाइन से सुरू होती है जो सरफेस से करिफ साव किलो मीटर उपा रिस्तित है और जैसा कि हम से भी जानते हैं कि स्पेस में ना तो आक्सीजन है और यहां का तापमान भी स्टीम लेवल पर पहुंच जाता है जहां साधी काक्रोच जिंदा रहा पाएं लेकिन चलो माल लेते हैं कि वह जिंदा रहा लेता है और प्रित्वी के टमास्फेर में प्रवेश भी कर जाता है तो उसे टमास्फेर का घर सड और बहुत बड़ी कटनाय का सामना करना पड़ेगा और पासिबल है कि वह जल कर राख हो जाए हलांकि धरती की ग्रेविटी के का काकरोज की ड्राप स्पीड करीब 4.8 किलो मीटर रने वाली है जो ये काकरोज की नार्मल स्पीड होती है मतलब यदि वह गिरते समय वाय मंडल के स्ट्रीम कंडिशन को आसानी से जेल लेता है तो काकरोज की धरती से टकला कर मरने का कोई भी चांस नहीं आए